शेरों के पुत्र शेर ही जाने जाते हैं और लाखों के बीच ऐसे फौजी अलग ही पहचाने जाते हैं। नमस्कार, जय हिंद मेरे देश के भावी फौजियों। उम्मीद है सभी सोल्जर बहुत ही अच्छे होंगे, बेहतरीन होंगे, मस्त होंगे। बिल्कुल अग्निवीर का रिजल्ट है वो अब तक 22 एआरओ के रिजल्ट्स है वो डिक्लेयर हो चुके हैं और इस बार वैकेंसी है वो भरपूर देखने को मिली है हर एक एआरओ के अंदर। अब नौजवान है वो अपने एआरओ में रिपोर्टिंग के लिए तैयार है कंप्लीट दस्तावेज के साथ। तो बिल्कुल इस वीडियो के माध्यम से आपको यही बताया जाएगा कि वो कौन से दस्तावेज है जो आपको अपने एआरओ के अंदर लेकर जाना है, क्योंकि ध्यान रखना एक भी दस्तावेज अगर समय पर आपने तैयार नहीं करवाया या आप नहीं लेकर गए तो ध्यान रखना आपकी ज्वाइनिंग नहीं हो पाएगी। ये हमने पिछली बार भी देखा था, उससे पिछली बार भी देखा था। हर एक एआरओ के अंदर पांच सात बच्चों के साथ ऐसा होता है, एक ना एक दस्तावेज के अंदर वो गलती करते हैं और उसकी वजह से उनके सपनों पर पानी फिर जाता है। बहुत मेहनत के बाद फाइनल सिलेक्शन होता है, तो आपको ये गलती नहीं करना है। कंप्लीट दस्तावेज अभी आपको जो हम बताएंगे आपके पास होना चाहिए। अलग एक फाइल बना लीजिए, उस फाइल के अंदर है इन दस्तावेजों को रखना है। तो चलिए आगाज करते हैं और बताते हैं वो कौन से दस्तावेज है, क्योंकि आर्मी ने ही अपने रिजल्ट के साथ ही अपडेट कर दिया है कि ये दस्तावेज आपको लेकर आना है। ठीक है जी, तो चलिए अब तक टोटल 22 एआरओ के रिजल्ट्स है वो आ चुके हैं, जिसके अंदर टोटल वैकेंसी चौदह हजार दो सौ तैंतीस लगभग इतनी पोस्ट है वो अभी निकल के आई है। जीडी के अंदर 1204 बच्चे फाइनल सेलेक्ट हुए हैं, टेक्निकल में आठ सौ पैंसठ, ट्रेडमैन टेंथ पास में छह सौ सड़सठ, ट्रेडमैन एट्थ पास में एक सौ सत्तासी। क्लर्क का भी रिजल्ट आया नहीं है। नर्सिंग अभी आईआरओ दिल्ली का आया है जिसमें तेरह बच्चों का फाइनल सिलेक्शन हुआ है। और भी बहुत सारे एआरओ है जिनके रिजल्ट्स आना अभी बाकी है और बहुत सारे ऐसे नौजवान हैं जिनका भी फिजिकल भी बाकी है। जिनका फिजिकल बाकी है रात और दिन एक कर दीजिए, क्योंकि आपका भी फाइनल रिजल्ट आएगा। इसलिए अच्छी मेहनत कीजिए। फिजिकल मेरिट के अंदर बड़ा रोल निभाता है, क्योंकि जीडी ट्रेडमैन के अंदर नंबर भी आपके काउंट होते हैं। तो चलिए दस्तावेज को लेकर हम आपको बताते हैं वो कौन से document है जो आपको तैयार करवाना है। सबसे पहले अग्निवीर की जो फाइनल मेरिट लिस्ट में जिन भी देश के लाडलों का सिलेक्शन हो गया है, पूरी Army Study योद्धा टीम की ओर से उनको हार्दिक शुभकामनाएं उनके उज्जवल भविष्य के लिए।
और जिन दोस्तों का नहीं हुआ है किसी कारणवश, तो बिल्कुल आप सभी हताश ना हो। देखिए, जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते। सफलता भी उसे हासिल होती है जो हालात और वक्त पर रोया नहीं करते। तो रोना नहीं है, रोने धोने से कुछ नहीं होगा। वापिस अपने आप को मोटिवेट कीजिए और तैयारी कीजिए, क्योंकि नवंबर दिसंबर तक अग्निवीर का नोटिफिकेशन है वो डल जाएगा। वापिस उठिए और तैयारी कीजिए। फौजी बनना है, जब मन बना लिया कि हाँ लगना है तो इस बार नहीं तो उस बार, अब की बार हो जाएगा सौ परसेंट। इस भर्ती के अंदर भी बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनका फाइनल सिलेक्शन हुआ है, जो पिछली भर्तियों के अंदर एक आधे नंबर से असफल हो गए थे, लेकिन हिम्मत नहीं आ रही और इस बार फाइनल सिलेक्शन हो गया है। वो कहते हैं ना कि हौसले के तरकश में कोशिश का वो तीर जिंदा रखो, हार जाओ चाहे जिंदगी में सब कुछ, मगर फिर से जीतने की उम्मीद जिंदा रखो। तो जज्बा होना बहुत जरूरी है। जज्बा आपके अंदर है तो कोई आपको हरा नहीं सकता। दो चार महीने आप डिले हुए हैं, वापस भर्ती आएगी, जबरदस्त तैयारी करो, आपकी तैयारी बेहतरीन है, साथ में फिजिकल की तैयारी रखो, हो जाएगा सिलेक्शन सौ प्रतिशत। तो देखिए, जिन नौजवानों का हो गया है, कतई आपको मकरागिरी नहीं करना है कि हाँ गुरुदेव अब सिलेक्शन हो गया, अब हमें कौन निकालने वाला है। जब तक आपकी क्षम परेड नहीं होती है तब तक ध्यान रखना आपको बाहर निकाला जा सकता है आपकी लापरवाही की वजह से। तो कतई लापरवाही नहीं बदलना है। देखिए, रंगीन फोटो आपके पास होनी चाहिए, पासपोर्ट साइज की कितनी होनी चाहिए, कम से कम 20 होनी चाहिए, ज्यादा लेके जाते हो और अच्छी बात है, 20-25 आपके पास फोटो है वो होना चाहिए। उसके बाद देखिए, दसवीं और बारहवीं कक्षा के एडमिट कार्ड आपके पास होने चाहिए, ओरिजिनल प्लस उनकी ध्यान रखना चार प्रतिलिपि फोटोकॉपी भी आपके पास होना चाहिए। दसवीं व बारहवीं कक्षा के एडमिट कार्ड। अब बहुत सारे बच्चे हैं जिनके पास <coughs> एडमिट कार्ड हो सकता है, नहीं मिलेंगे, तो घबराना नहीं है। जिस स्कूल के माध्यम से आपने पढ़ाई की है आप वहां जाइए, वहां संपर्क कीजिए, आपको वहां पर मिल जाएगा। ठीक है, आठवीं, दसवीं, बारहवीं कक्षा की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए। ओरिजिनल तो होना ही चाहिए, ओरिजिनल तो लेकर जाना ही जाना है, लेकिन उनकी चार चार फोटोकॉपियां भी आपको साथ लेकर जाना है। ऐसा नहीं कि हाँ आठवीं, दसवीं, बारहवीं दोनों को मिला के चार प्रतिलिपि ले जाते हैं, नहीं, सबकी अलग अलग आपको लेकर जाना है। आठवीं कक्षा की चार फोटोकॉपी, दसवीं कक्षा की चार फोटोकॉपी, बारहवीं कक्षा की मार्कशीट की चार फोटोकॉपी आपको लेकर जाना है। ठीक है जी। उसके बाद देखिए नेक्स्ट चार नंबर का पॉइंट है, दसवीं बारहवीं कक्षा का बोर्ड प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, ओरिजिनल प्लस उसकी भी चार फोटोकॉपी आपके पास होना चाहिए।
नेक्स्ट है मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए ओरिजिनल, और उसकी भी चार फोटोकॉपी आपके पास होना चाहिए। नेक्स्ट है son of ex serviceman, son of widow, son of war widow के मामले में निर्वहन प्रमाण पत्र अगर किसी के पास है ऐसा प्रमाण पत्र तो वो भी ले जा सकता है और उसकी दो दो फोटोकॉपी है वो होना चाहिए। ठीक है, हाँ जी, चलो। नेक्स्ट है जिसके लिए लागू है जाति प्रमाण पत्र, तो उसकी दो फोटोकॉपी लेकर जाना है। छह महीने पुराने नहीं होना चाहिए। ये document ध्यान रखना, जाति प्रमाण पत्र है तो छह महीने पुराना नहीं होना चाहिए। हाँ, मूल निवास है तो चल जाएगा। नेक्स्ट है एनसीसी संबंध प्रमाण पत्र, किसी के पास एनसीसी का है या कोई स्पोर्ट्स का है या कोई नेशनल का, इंटरनेशनल का, कोई भी आपके पास ऐसा सर्टिफिकेट है जिसके बोनस अंक आपको मिलेंगे तो वो आपको लेकर जाना है, प्लस उनकी दो दो फोटो कॉपियाँ आपको निकलवा के लेकर जाना है। ठीक है, ओके गुरुदेव। पैन कार्ड आपको लेकर जाना है, पैन कार्ड परमानेंट नंबर, ठीक है, दो फोटोकॉपी उसकी भी आपको लेकर जाना है। उसके बाद देखिए ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। पंजीकृत मोबाइल नंबर के साथ मूल आधार कार्ड लाया जाएगा। आपको मोबाइल वो लेकर जाना है जिसमें आपके आधार कार्ड नंबर के अंदर आपके मोबाइल नंबर ऐड होना चाहिए। बहुत सारे बच्चे हैं आधार कार्ड में अपने माता पिता या घर में किसी सदस्य का मोबाइल नंबर ऐड करवा रखा है, तो वो चेंज करवा लेना समय रहते। यही दस्तावेज जो आगे वापस जिनके रिजल्ट आना बाकी है या जिनका फिजिकल होके बाद में रिजल्ट आएगा, ये document आपको तैयार रखना है। ठीक है, इन डॉक्यूमेंटों में आपको किसी भी प्रकार की लापरवाही नहीं करना है। तो आधार कार्ड प्लस आपको वो मोबाइल नंबर लेकर जाना है जिसमें ओटीपी आएगा। इससे फौज ये पता लगाए कि, कि हाँ ससुरा कोई फर्जीवाड़े से भर्ती तो नहीं हो गया। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगर आपके मोबाइल नंबर ऐड नहीं है, परिवार के किसी सदस्य का, भाई बहन पापा मम्मी का मोबाइल नंबर ऐड है, तो वो मोबाइल आपको साथ में लेकर आना है। ठीक है जी। उसके बाद देखिए पिता और माता का आधार कार्ड भी लाना होगा। अपने माता पिता का आधार कार्ड भी आपको लेकर आना होगा, दो दो फोटोकॉपियां भी आपके पास होनी चाहिए। अब बहुत सारे बच्चों का यहां पर प्रश्न रहता है कि सर मेरे आधार कार्ड में, पापा जी के आधार कार्ड में नाम के अंदर थोड़ी मिस्टेक है, तो देखिए समय रहते आप चेंज करवा सकते हो। क्लियर है। बाकी इस रीजन से आपको बाहर नहीं निकलवाया जाएगा, उसका आप एफिडेविट बनवा लेना या चेंज करवा लेना। क्लियर है, ये आप पर डिपेंड है, समय रहते करवा लो भाई। बहुत मटर गश्ती आपने कर ली, बहुत डीजे आपने बजा लिया है, अब आप सभी लग जाओ मां भारती की रक्षा के लिए। कोई अतिरिक्त प्रमाण पत्र है आपके पास, कोई भी ऐसा दस्तावेज आपके पास है जो आप दिखाना चाहते हो फौज को कि हाँ ये दस्तावेज है मेरे पास, ये सर्टिफिकेट है मेरे पास, जिसके आपको क्या पता आगे चल के बेनिफिट मिल सके, ठीक है? क्योंकि आप में से ही बहुत सारे बच्चे हैं जो पैरा कमांडो के लिए सेलेक्ट होंगे। तो कोई भी ऐसा दस्तावेज आपके पास है, आपको लगता है कि हाँ ये यहाँ पर हमें दिखाना चाहिए, तो वो आप लेकर जाना है और उसकी दो फोटोकॉपी। उसके बाद देखिए जो 18 वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं, जिनकी एज, बहुत सारे बच्चे हैं हमारे पास भी, बहुत सारे बच्चों ने कॉल किया, सर पहली भर्ती में झंडे काट दिए, एज है अभी 17 साल 8 महीने 10 महीने। तो जो साढ़े सत्रह वाले बच्चे हैं उनको ध्यान रखना है, 18 वर्ष से कम आयु के सभी उम्मीदवार अपने आवंटित रेजिमेंटल केंद्र में रिपोर्ट करते समय अपने माता पिता के साथ रहेंगे, यह आपको ध्यान रखना है। जो भी सेना की ओर से आपको जो रेजिमेंटल आवंटित होगी, वहाँ पर जब आप रिपोर्ट करोगे तो वहाँ पर जो 18 साल से कम एज के जो बच्चे हैं, साढ़े सत्रह से 18 के बीच में, आपको अपने माता पिता के साथ आपको रहना है, ठीक है? ये आप सभी सोल्जर को ध्यान रखना है। नेक्स्ट पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है और ये सभी के लिए लागू है। सभी उम्मीदवार उचित बाल कटवाएँगे, ठीक है? एकदम बारीक छोटे छोटे, साइड में तो एकदम जीरो लगवा के जाना, ऊपर छोटे छोटे बाल रखना है, ठीक है? फालतू की फैशनगरी वहाँ नहीं दिखाना है, वरना फौज वालों का सटक गया ना तो वो प्यार बड़ी ईमानदारी से दिखाते हैं, आप सभी को पता है। तो बिल्कुल बाल है वो छोटे छोटे कटवा के आपको जाना है। दाढ़ी रखने की अनुमति है वो नहीं है, आप मूछ रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लंबी लंबी दाढ़ी बना के आपको बढ़ा के उसमें कट लगा के एकदम फैशन वाला, तो इस प्रकार की फालतूगिरी वहाँ पर नहीं दिखाना है। दाढ़ी है वो बनवा के जाना है, एकदम क्लीन शेव, चिकना दिखना चाहिए। फौज वालों को लगना चाहिए कि हाँ भाई साहब इनकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो गई, अब छुट्टी आए हैं, ठीक है। जिस प्रकार आप ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद घर आओगे ना तब देखना, अभी अपने मोबाइल में अपनी फोटो खींच के रख लेना, और जब ट्रेनिंग काट के वापस घर आओगे ना तो फोटो की तुलना करना, रात और दिन का अंतर हो जाएगा, कलर में भी चेंज होगा और आपकी जो पर्सनैलिटी है उसमें भी बहुत सारा चेंजेज है वो देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये दस्तावेज आपको तैयार है वो बनवा के रखना है। अब किसी का कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में या हमारे हेल्पलाइन नंबर पे पूछ लेना कॉल करके, कोई भी आपका डाउट है। जो नौजवान देखिए जो आगामी भर्ती की तैयारी कर रहा है उनको आप बताइए Army Study योद्धा टीम के बारे में। रोजाना शाम सात बज के पचास मिनट पर Army Study यूट्यूब चैनल पर फुल मॉडल टेस्ट पेपर होता है। आने वाली जो अग्निवीर की भर्ती है उसके लिए अभी से कमर कस लीजिए जो आगामी भर्ती की तैयारी कर रहे हैं। आपका तो हो गया सिलेक्शन, लेकिन आपके छोटे भाई है, रिलेटिव है, आपके दोस्त है जिन्होंने अभी ट्वेल्थ पास की है, जज्बा है, सीने में आग है कि हाँ जेब में गांधी हो या ना हो, दिल में आंधी होनी चाहिए। तो बिल्कुल जिनके दिल में आंधी है, आइए हमारे साथ मेहनत करेंगे मिलकर और आपका भी सपना है वो पूरा होगा। और जो नौजवान असफल हो गए हैं बिल्कुल निराश ना हो, चार छह महीने आप डिले हुए हैं, लेट हुए हैं, सिलेक्शन होगा सौ परसेंट। अच्छी मेहनत कीजिए। अभी ही Army Study योद्धा टीम ने हाल ही में योद्धा बैच स्टार्ट किया है ऑल ट्रेड का, तो बिल्कुल बेसिक से जीरो से क्लासेस स्टार्ट की है। पढ़िए, अच्छी मेहनत कीजिए, हो जाएगा सिलेक्शन। उतार चढ़ाव चलता रहता है, किसी कारणवश नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं है। असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो, क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक सफल ना हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़ के मत भागो, क्योंकि कुछ किए बिना जे जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। इसलिए मेहनत करते रहिए, सिलेक्शन होगा। और जिनका हो गया है, एक बार पुनः Army Study योद्धा टीम की ओर से उनको हार्दिक शुभकामनाएं। तो चलिए आज के सेशन को यही विराम देंगे। अच्छे से रहिए, जिनका सिलेक्शन हो गया है फालतू की मकरागिरी नहीं करना है। बाइक से गिर गए, गिर गए, चोट लग गई तो ध्यान रखना, दिक्कत हो जाएगी। अपने आप को सेफ रखिए, मजबूत रखिए, मोटिवेट रखिए और अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, धन्यवाद।